hloo friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। मैं राजन रहेजा आपका मेरे YouTube channel hub of nie means news information and education में स्वागत करता हूँ, जहाँ आज का हमारा टॉपिक है class 10 का chapter from the diary of Anne Frank. आज हम इस चैप्टर के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs question को जानेंगे जो कि आपके सीबीएसई एग्ज़ाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक समय पर पहुंच सके। तो चलिए बिना किसी देरी किए हम आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, what shows Annie's love for her grandmother. इसमें हमें बताना है वो क्या चीज़ थी जो एनी का प्यार उसकी ग्रैंड मदर के प्रति शो करती थी। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं, A she still think about her, B she misses her, C she let her birthday pass with little celebration, या D both first and second. तो फ्रेंड्स, मेरे आंसर बताने से पहले आप वीडियो को पॉज कीजिए और अपने आंसर को सिलेक्ट कीजिए, और फिर जब मैं आंसर बताऊं तो अपने आंसर को मेरे आंसर से मैच कीजिए। ये आपको इस क्वेश्चन को अच्छे से समझने और इसको एग्ज़ाम तक याद रखने में हेल्प करेगा। तो चलिए अब हम इस क्वेश्चन के आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है D both first and second means A and B. तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम अपने आज के वीडियो के नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, on what date the did Annie record the incident of Mister Keesing class in her diary. इसमें हमें बताना है कि किस तारीख पे एनी ने मिस्टर किसिंग की क्लास का इंसिडेंट रिकॉर्ड किया अपनी डायरी में। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं, ए 12 जून 1942, बी 21 June 1942, C 20 June 1942 या डी 22 जून 1942। तो फ्रेंड्स अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है सी 20 जून 1942। इस डेट पर एनी ने मिस्टर किसिंग की क्लास का इंसिडेंट अपनी डायरी में रिकॉर्ड किया। तो अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was she unable to get closer to her already existing friends. इसमें हमें बताना है कि वो क्यों अनेबल थी अपने फ्रेंड, अपने एग्जिस्टिंग फ्रेंड्स के क्लोजर जाने पे। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A she did not like her friends, B her friends are not understanding, C, C she can't bring herself to talk about personal stuff या D all of the above. तो फ्रेंड्स अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है C she did she can't bring herself to talk about personal stuff. अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city were Annie and Margot sent to live her grandmother. इसमें हमें बताना है एनी और मैग्रोट ने अपनी ग्रैंड मदर को कौन सी सिटी में भेजा रहने के लिए। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A Berlin, B Aachen, C Munich या डी बॉन। तो फ्रेंड्स अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है बी एच। तो फ्रेंड्स अब हम अपने आज के वीडियो के नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did the write, what did she write in the last essay. इसमें हमें बताना है कि इसने अपने लास्ट एसे में क्या लिखा, किसने, एनी ने। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A a poem, B a joke, C a paragraph या डी आ फनी पोएम। अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है डी आ फनी पोएम। इसने एनी ने अपनी डायरी के लास्ट एसे में एक फनी पोएम लिखी। तो फ्रेंड्स अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who was only survivor from Annie family. इसमें हमें बताना है कि एनी की फैमिली में सिर्फ कौन एक अकेला सर्वाइवर था। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A Annie, B Annie's father, C Annie's mother या डी एनीज सिस्टर। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है बी एनीज फादर। हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, What name was her book publish with. इसमें हमें बताना है कि इसकी बुक किस नाम से पब्लिश हुई। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A from the diary of Anne Frank, जो कि इस चैप्टर का नाम है, B the diary of a young girl, C Anne Frank या डी एनी फ्रैंक्स डायरी। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है B the diary of young girl. जो इसकी बुक थी वो पब्लिश हुई the diary of a young girl के नाम से। तो फ्रेंड्स, अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, Why was writing in a diary a strange experience from Annie for Annie. इसमें हमें बताना है कि डायरी में क्या लिखा हुआ था जो स्ट्रेंज था एनी के एक्सपीरियंस के लिए। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A she had never written anything before, B she did not know how to write, C neither she nor anyone else would be interested in it later, या D both A and C. तो फ्रेंड्स, अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है D both A and C. तो फ्रेंड्स, अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, How many sibling did Annie have. इसमें हमें बताना है एनी के पास कितने सिबलिंग्स थे। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A one, B two, C three या डी फोर। तो अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है ए वन। तो फ्रेंड्स, अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और हमारा आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, Who did Annie allow to read her diary. Annie ने अपनी डायरी किसको पढ़ने के लिए अलाउ किया। इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं A her sister, B her parents, C a real friend if she got one, या डी नो वन, यानी उसने किसी को नहीं किया अलाउ। तो फ्रेंड्स, अब हम इसके आंसर को जानते हैं और इसका आंसर है C, a real friend if she got one. उसने अपनी रियल फ्रेंड को अलाउ किया कि वो उसकी डायरी पढ़ सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक समय तक पहुंच सकें। Thank you for watching.